aakhateej पर देखे शगुन, अच्छी बारिश के मिले संकेत। सायला कस्बे सहित आसपास के गांवों में aakhateej का विशेष महत्व माना जाता है। विशेष तौर पर aakhateej के दिन किसानों व ग्रामीणों की ओर से देखे जाने वाले शगुन का जुड़ाव सीधा खेतीबाड़ी एवं मानसून से होता है। वहीं आमतौर पर देखा जाए तो गांवों में यह परंपरा सदियों से चली आ रही है। हालांकि aakhateej के अवसर पर विभिन्न गांवों में अलग अलग प्रचलन के अनुसार शगुन देखने का रीति रिवाज बना हुआ है।
पहली फूटो अषाढ़
इस दिन देखे जाने वाले शगुन से खेती करने वाले कृषकों व किसानों को आने वाले पूरे वर्ष के फलादेश की जानकारी व अनुमान भी माना जाता है।
पछे कोठी बाजरी री पछे श्रावण भाद्रवो लारे।
कस्बे समेत आसपास के विभिन्न गांवों में देखे गए शगुन के आधार पर इस वर्ष आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद इन तीन माह में अच्छी बारिश होगी, जिससे नदी नालों में उफान देखा जा सकता है। वैसे देखा जाए तो आमतौर पर प्रत्येक गांव में शगुन देखने की विधि अलग अलग ढंग से होती है। शुक्रवार को वालेरा के दूधेश्वर महादेव मठ में महंत पारस भारती महाराज के सानिध्य में हर वर्ष भांति इस वर्ष भी aakhateej पर शगुन देखे गए। वैसे शगुन देखने की विधि के लिए एक थाली में मिट्टी की गणपति की मूर्ति बनाकर एक पाट पर विराजमान कर दीपक लगाकर थाली में सात धान यानी बाजरा, ग्वार, मूंग सहित रखकर उसके ऊपर गुड़ के टुकड़े रखे गए। फिर बाजरी के भाव तय किए गए। बाजरी के भाव पंद्रह सौ से शुरुआत की गई। ये भाव बढ़ाते हुए जब तक थाली में रखे सात धान पर मक्खी नहीं बैठी। काफी इंतजार करने के बाद बाजरी के भाव इकतीस सौ रुपये किए गए। तब जाकर मक्खी बाजरी व ग्वार पर आकर बैठी। तब ग्रामीणों ने अंदाज लगाया कि इस बार बाजरी के भाव इकतीस सौ रुपये रहेंगे। इसी के साथ ही मिट्टी के पांच कुंड बनाकर बारिश व अच्छी फसल का शगुन देखा गया, जिसमें अच्छी बारिश के संकेत मिले। इस दौरान महंत पारस भारती जी महाराज, मंगल सिंह दहिया, शंकर भारती, घेवर जी राजपुरोहित, ओखमाल सुखदेव सिंह व कालू सिंह सहित कई जने मौजूद रहे।